आपको पहले मैं एक्स्रेंग कर वाती हूं कि इसके बाद इसके जो करेक्ट आप्शन है वो बोर्ड पे मैंने करवा दिया ठीक है टेकिंग केर आफ हाउस अपने हाउस के कैर कैसे करनी चाहिए एक प्रॉपर प्लेस हमारी कोई भी चीजे है वो प्रॉपर प्लेस पे रखनी चाहिए यहां अस्त व्यस्त नहीं रखना चाहिए उसे ठीक है throw waste into dustbin कुछ भी कच्रा वगरे होता है वो dustbin में हमें क्या करना चाहिए throw करना चाहिए डालना चाहिए यहाँ नहीं डालना चाहिए help your elders in keeping the house clean आपको बड़ो को काम में मदद करनी चाहिए ठीक है house clean करने में grow plants around your house आपके आसपास plants लगाने चाहिए बड़े ठीक है अभी आपके इसके tick the correct option मैंने board पे करवा दिया number one which of the following things is not used in a कच्चा house इसमें three option दिये है यह जो कच्चा house में यूज नहीं होता है तो number a bamboo, b mud, c cement cement है ना पका house में यूज होता है और bamboo और mud किसमें यूज होता है कच्चा house में तो इसमें answer आएगा c, cement a is an example of कच्चा house multi-story building means क्या flats and bungalows or hut hut क्या आएगा कच्चा house में आएगा तो a hut is an example of कच्चा house number three we sleep in the हम कहा सोएंगे तो bedroom में bathroom में यह drawing room में serait- nervous आते है वह bed रहे है b में bathroom में और bedroom में दाएग हम सोते है we sleep in the bedroom मैंने answer simplet अधिया है c, bedroom ठीक है we cook food रहे हम खाना कहा पकाते है bedroom में c, kitchen में यह bathroom तो c, kitchen में bedroom में bathroom में do weа bathroom में भाग bathroom में क्या बनाते है खाना ठीक है यह आपके tick the correct option complete होते हैं इससे इसके बाद next video में answer the following question यह आपको classwork की और homework की book में दोनों में लिखना है और learn करना है Thank you